साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ, आप खैरो आफियत से होंगे आज हम इस वीडियो में जानेंगे पिछले 300 दिनों में इसराइल के आतंकी हमलों ने कितना कुछ तबाह कर डाला उससे पहले खास खबरों पर एक नजर तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक आप देख रहे हैं SD24, मैं हुमेरा कुरेशी इसमाईल हनिय की मौत का खुलासा इरानी खुफिया एजेंसी और सेना में मोसाद एक्टिव इरानी सेना और इरानी खुफिया एजेंसी पर मोसाद का कबजा इरान में ही रची गई इसमाईल हनिय के कतल की साजिश इरानी खुफिया एजेंसी और सेना के 20 गद्दार गिरफतार मोसाद से कनेक्शन इसमाईल हनिय को दावत दे कर बुलाया फिर मारा गया तीन दिन में इरान ने 30 बार इसराईल को धमकी दे डाली इस बीच फिलिस्तीनी मुजाहिद दीन ने 1500 IDF सैनिकों को जहन्नुम रवाना कर डाला इसमाईल हनिय शहीद होने के बाद से गुस्साई फिलिस्तीनी मुजाहिदों ने इसराईल के खिलाफ ऑपरेशन तेज कर दिया है इस्टर्न खान युनिस तेल अलहवा तुलकारेम में IDF के तकरीबन 1500 सैनिकों को जहन्नुम रसीद कर दिया है 200 से ज्यादा अपाहिज हुए पड़े हैं इसी के साथ दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर की धजजियां उड़ा दी इस बीच इरान ने इसराईल को अब तक 30 बार धमकियां दे डाली तीन दिन से इरान बदला लेंगे बदला लेंगे जैसे बयान ही दे रहा है चाइनीज न्यूज एजनसी मौग के मुताबिक इसमाईल हानिये के कतल के जिम्मेदार इरानी खुफिया एजनसी और सेना के 20 से ज्यादा अधिकारियों को गिरफतार किया गया है इरान के जर्रे जर्रे में मोसाद गुसा हुआ है ये खबर इरान के लिए सबसे बड़ी खत्रे की घंटी है इसमाईल हनिये की मौत के बाद अब दुनिया का कोई भी लीडर इरान आने से पहले हजार बार सोचेगा खैर इरान ने इसराइल के खिलाफ अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया सिवाए बयान बाजी के वार एनलिस्ट्स के मुताबिक इरान इस बार भी हाथ आया मौका गंबा देगा अब जानते हैं पिछले 300 दिनों में इसरेक के फिलिस्तीन में नर संहार का ब्योरा डॉक्टर अफजल हाश्मी आदम चौगले बहन रहमत तुनिसा अनवर कुरैशी मुहम्मद गफार साहब समेत उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने गजा इमर्जनसी रिलीफ के लिए छोटे बड़े अमाउंट भेजे हैं SD24 News को मिला फाइनेंशल सपोर्ट और YouTube के सभी सोर्सिस से जमा 13 जुलाई से 12 अगस्त तक की इमदाद UNRWA के जरिये फिलिस्तीन पहुँचाई जाएगी गजा पर इस्राइली हमले के 300 दिनों में 16,000 बच्चे शहीद हो गए गजा पट्टी में गवर्मेंट मीडिया ऑफिस ने गुरुवार को पिछले अक्टूबर से पट्टी पर चल रहे इस्राइली अमानविये युद्ध के दर्द भरे नतीजों का एलान किया है कार्यालय ने एक प्रेस बयान में तस्दीक की है कि इस्राइली हमलों में 49,480 लोग शहीद हुए जिन में 16,314 फिलिस्तीनी बच्चे भी शामिल थे इसके अलावा 91,128 फिलिस्तीनी घायल हुए जिन में से लगभग 70 फिसद महिलाएं और बच्चे थे बयान में बताया गया कि अमेरिकन सपोर्टेड इस्राइली आकरा मक्ता ने दुनिया में सबसे खराब मानविये आपदा पैदा की क्योंकि इस्राइल ने गजापट्टी के साउथ में रफा बॉर्डर को कंट्रोल करने के बाद बंद कर दिया जिससे हुमेनिटेरियन एड को पहुँचने में कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा नतीजतन तबाही का आंकड़ा बढ़ गया अस्पतालों में इस्राइली कायर सेना ने बनाई साथ सामुहिक कबरों को तलाश किया गया जिसमें 520 शहीदों को बरामत किया गया बयान में इशारा दिया गया है कि गजा में 17,000 बच्चे लावारिस हो चुके हैं जबकि 3500 बच्चे कुपोशन यानि मलनूट्रिशन, अनाज और दवा की कमी की वजह से जिंदगी और मौत से लड़ रहे हैं इतनी तबाही, बरबादी, हाहाकार के बाद भी आधी से ज्यादा दुनिया आज भी तमाशबीन बनी हुई है और लावारिसों, कुपोशितों, बेसहराओं के लिए अपने तीन दर्जन करमचारियों के शहीद होने के बाद भी सिर्फ अकेला UNRWA ही डटा हुआ है जिसमें 75 फिसद गैर मुसलिम शामिल है हम से जुड़े रहें क्योंकि यह बड़े दाव वाला जियो पोलिटिकल शतरंज का खेल अभी खत्म नहीं हुआ है मिलते हैं ऐसे ही सटीक एनालिसिस, समरी और अहम खबरों के साथ तब तक के लिए फी अमानिल्ला आप देख रहे है सोशल डेमोक्राटिक न्यूज स्टी 24